Hello friends, welcome back to the channel. कैसे हैं आप? बढ़िया। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं HDFC के ब्रांड न्यू क्रेडिट कार्ड के बारे में, जो कि है HDFC का Paytm credit card. आज के वीडियो में हम बात करेंगे इस क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड बेनिफिट्स के बारे में कि अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को ले रहे हो तो यहाँ पे आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। बात करेंगे इसके फीस एंड चार्जेस के बारे में और हम बात करेंगे इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। सो अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को लेने का सोच रहे हो तो इस वीडियो को आप एंड तक देख लो, आपके जो भी डाउट्स है वो सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। और वीडियो के एंड में मैं आपको अपना ओपिनियन भी शेयर करूंगा कि आपको ये क्रेडिट कार्ड लेना चाहिए या नहीं। सो वीडियो अगर आपको काम की लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस क्रेडिट कार्ड के फीस एंड चार्जेस के बारे में। तो यहाँ पे आपको कुछ डिफरेंट देखने को मिलेगा। नॉर्मली क्या होता है, हर क्रेडिट कार्ड में आपको एनुअल फीस देना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने उस एनुअल फीस को मंथली फीस में कन्वर्ट कर दिया है। यानी कि आपको यहाँ पे हर month forty nine rupees plus GST as a monthly fees आपको देने पड़ेंगे। लेकिन यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, आप चाहो तो इस मंथली फीस को वेव ऑफ भी करा सकते हो। अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड से एक महीने में फाइव थाउजेंड या उससे ज्यादा खर्च कर लोगे तो आपका जो मंथली फीस है फोर्टी नाइन प्लस जीएसटी वाला, वो यहाँ पे वेव ऑफ हो जाएगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं इस क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड बेनिफिट्स के बारे में। तो यहाँ पे आपको मिलेगा three percent cashback on all purchases on Paytm mall, movies and mini app. तो अगर आप पेटीएम मॉल में जाके शॉपिंग करते हो या फिर अगर आप अपने पेटीएम ऐप के थ्रू मूवीज अगर टिकट अगर बुक करते हो या फिर अगर आप मिनी ऐप में जाके अगर आप कुछ स्पेंडिंग करते हो तो यहाँ पे आपको मिलेगा three percent cashback on all your purchases. और वही अगर हम अदर पेटीएम स्पेंड्स की बात करें कि मतलब पेटीएम ऐप का यूज करके आप कहीं पर भी अगर आप स्पेंडिंग करते हो तो इन that case यहाँ पे आपको दो परसेंट का कैशबैक मिलने वाला है। और वही अगर हम अदर रिटेल स्पेंड्स की बात करें, यानी कि पेटीएम के अलावा अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड को कहीं यूज कर रहे हो, जैसे कि किसी भी नॉर्मल स्टोर में अगर आप जाके अपने क्रेडिट कार्ड को यूज कर रहे हो या फिर किसी भी अदर साइट्स में यूज कर रहे हो, तो इन that case यहाँ पे आपको मिलने वाला है वन परसेंट का कैशबैक। और अगर हम टर्म्स एंड कंडीशन की बात करें तो यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है cashback not applicable for wallet loads, fuel spends, EMI spends. तो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके अगर आप वॉलेट अपलोड वगैरह कर रहे हो या फिर फ्यूलिंग वगैरह करा रहे हो या फिर अपने परचेजेस को ईएमआई में कन्वर्ट करा रहे हो तो इन this case यहाँ पे आपको कोई भी कैशबैक नहीं मिलेगा। और यहाँ पे आपको जो भी कैशबैक्स मिलेंगे वो आपको as a Paytm gift voucher मिलेंगे। तो मतलब जितने भी यहाँ पे आप कैशबैक अर्न करोगे ना, उसके बदले यहाँ पे आपको पेटीएम के गिफ्ट वाउचर दिए दिए जाएंगे और उसको आप बहुत ही ईजी वे में आप उसको यूज कर सकते हो, तो वो बिल्कुल भी किसी तरह का दिक्कत नहीं है। कार्ड के अगले बेनिफिट यहाँ पे हम बात करें तो वो है यहाँ पे माइलस्टोन बेनिफिट। अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड से एक मंथ में टेन थाउजेंड रुपीज खर्च कर लेते हो तो यहाँ पे आपको मिलेगा वन परसेंट का कैशबैक। लेकिन ये जो ट्रांजैक्शन होने चाहिए वो नॉन ईएमआई स्पेंड्स पे होने चाहिए, यानी कि आपने जो ट्रांजैक्शंस किए हैं अगर आप उसको ईएमआई में कन्वर्ट करा दोगे तो वो काउंटिंग पे नहीं आएंगे। तो आपको जो ट्रांजैक्शन होने चाहिए वो नॉन ईएमआई स्पेंड्स होने चाहिए। अगर आपके जो ट्रांजैक्शन है वो नॉन ईएमआई स्पेंड्स पे है और अगर एक मंथ में आपने टेन थाउजेंड रुपीज यहाँ पे खर्च कर लिया है तो यहाँ पे आपको मिलेगा वन परसेंट का कैशबैक। और जो मैक्सिमम कैशबैक आप एक महीने में ले सकते हो वो है रुपीज हंड्रेड का। तो अगर आप हर महीने अपने क्रेडिट कार्ड से टेन टेन थाउजेंड रुपीज अगर आप खर्च कर लेते हो तो यहाँ पे एक साल में आप ट्वेल्व हंड्रेड का कैशबैक जो है वो अर्न कर सकते हो। अगले बेनिफिट यहाँ पे हम बात करें तो ये आपके क्रेडिट कार्ड के यूज को बहुत हद तक सिक्योर बना देता है। यहाँ पे आपको मिलता है जीरो कॉस्ट लायबिलिटी। तो अगर आपका क्रेडिट कार्ड कहीं गुम हो जाता है या फिर चोरी हो जाता है तो आपको क्या करना है, आपको इनके twenty four hour call centre में इमीडिएटली कॉल करके अपने क्रेडिट कार्ड का जो लॉस है उसको रिपोर्ट करा देना है।
उसके बाद अगर आपका क्रेडिट कार्ड में किसी भी तरह का फ्रॉड ट्रांजेक्शन वगैरह होते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पे पेमेंट देने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट बेनिफिट यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे आपको मिलेगा वन परसेंट का fuel surcharge waive off on fuel transaction. तो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके फ्यूलिंग वगैरह करा रहे हो तो यहाँ पे आपको वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ मिलेगा। जो मिनिमम ट्रांजैक्शन फ्यूलिंग का होना चाहिए वो कम से कम फोर हंड्रेड रुपीज का होना चाहिए और जो मैक्सिमम कैशबैक आप एक महीने में ले सकते हो वो है यहाँ पे टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज। अगले बेनिफिट यहाँ पे हम बात करें तो जैसे ही आप इस क्रेडिट कार्ड को लेते हो तो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में ही मिल जाएगा पेटीएम फर्स्ट का मेंबरशिप और अपने इस मेंबरशिप का यूज करके आप एक्सक्लूसिव बेनिफिट्स ले सकते हो इनके लीडिंग पार्टनर ब्रांड से। तो ये बेनिफिट तो आपको मिलेगा ही मिलेगा because ये पेटीएम का क्रेडिट कार्ड है तो पेटीएम फर्स्ट मेंबरशिप का बेनिफिट मिलना तो भाई कंपलसरी है ही है। नेक्स्ट बेनिफिट यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे हमें जो क्रेडिट कार्ड मिलता है वो आता है कॉन्टैक्टलेस पेमेंट फीचर के साथ। तो नॉर्मली अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके कहीं पे शॉपिंग करते हो तो आपको अपने क्रेडिट कार्ड को स्वैप मशीन में स्वैप करना पड़ता है, फिर पिन डालना पड़ता है, उसके बाद ही आपका जो ट्रांजेक्शन होता है वो सक्सेसफुल होता है, राइट। लेकिन यहाँ पे आपको ना स्वैप करना है ना ही पिन डालना है, आपको अपने क्रेडिट कार्ड को सिर्फ उस स्वैपिंग मशीन में एक बार टैप करना है और आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं इस क्रेडिट कार्ड की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को लेना चाहते हो तो सबसे पहले आपको पेटीएम ओपन करना पड़ेगा, वहां पे आपको जाकर सर्च करना है Paytm HDFC credit card, वहां पे आपको ये क्रेडिट कार्ड दिख जाएगा, वहां पे जाके आप सारी डिटेल्स भर दो। अगर आप इनके सारे क्राइटेरियाज को फुलफिल करते हो तो आपको क्रेडिट कार्ड जो है वो बहुत ही ईजी वे में मिल जाएगा। सो फाइनली अब टाइम आता है मेरा ओपिनियन शेयर करने का कि आपको ये क्रेडिट कार्ड लेना चाहिए या नहीं। तो अगर आपका पेटीएम का ट्रांजेक्शन अच्छा खासा है, जैसे कि अगर आप पेटीएम मॉल में स्पेंडिंग करते हो, आप मूवीज टिकट वगैरह बुक करते हो आया पेटीएम, या फिर इनके मिनी ऐप में अगर आप जाके स्पेंडिंग वगैरह करते हो, या फिर अगर आप पेटीएम से ही सारे पेमेंट्स वगैरह नॉर्मल स्पेंडिंग वगैरह करते हो, तो ये क्रेडिट कार्ड आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होने वाला है। लेकिन अगर आप पेटीएम ऐप यूज ही नहीं करते हो, ना ही इन फ्यूचर आप उसको यूज करना चाहते हो, तो इन that case एक परसेंट कैशबैक ही आपको मिलेगा अदर रिटेल स्पेंड्स में, उसके अलावा आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो इन that case आपके लिए ये क्रेडिट कार्ड किसी काम का नहीं है। सो लगभग लगभग सारी चीजें हमने इस क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड इस वीडियो में कवर कर ली है। अगर अभी भी आपके मन में किसी भी तरह कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं आपको वहां पर रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आप हमारे दूसरे क्रेडिट कार्ड के वीडियोस वगैरह देखना चाहते हो, दूसरे बैंक के क्रेडिट कार्ड के भी वीडियोस चेकआउट करना चाहते हो, तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके उन वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हो। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके काम की रही होगी। वीडियो काम की रही हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जल्दी मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye, जय हिंद।